IPL 2023। तो दोस्तों यहाँ पर हम बात करेंगे आईपीएल 2023 के बारे में। एक एक सारी चीज़ों को देखेंगे कि यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाने की संभावना है, क्योंकि ये करंट अफेयर से रिलेटेड है और यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाने की बहुत ही ज़्यादा संभावना है। तो हम लोग एक एक करके सारी चीज़ों को देखेंगे। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं और देखते हैं आईपीएल 2023 के बारे में कि यहाँ पर किसको कौन कौन से प्राइज मिले, इसमें विनर कौन बना है और जितने भी जो चीज़ें यहाँ पे हुई हैं उन सब चीज़ों को मैं एक एक करके आप लोगों को बताता हूँ। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं। आईपीएल 2023 के फाइनल मैच में चेन्नई सुपर किंग्स ने गुजरात टाइटंस को पाँच विकेट से हराकर आईपीएल 2023 का चैंपियन बना और पांचवीं बार आईपीएल ट्रॉफी जीत लिया। तो दोस्तों यहाँ पर CSK यानी चेन्नई सुपर किंग्स ने गुजरात टाइटंस को फाइनल मैच में पाँच विकेट से हरा करके आईपीएल 2023 का चैंपियन बन गया और इस प्रकार आईपीएल के इतिहास में पांचवीं बार यह जीत लिया है खिताब को चेन्नई सुपर किंग्स ने। तो ये है, तो इस बार का जो है चेन्नई सुपर किंग्स विनर बन गया है और गुजरात टाइटंस जो है वह RNR UP रहा। तो यहाँ पर ये जो आईपीएल 2023 है इसका जो है टाइटल स्पॉन्सरशिप कौन है, तो ये है टाटा। तो ये जो है TATA IPL 2023 है। तो इसका स्पॉन्सरशिप जो कौन किया था, तो वह टाटा किया था। ये भी आप लोगों को ध्यान रखना है। आईपीएल 2023 का opening ceremony Narendra Modi stadium Ahmedabad में 31 मार्च 2023 को हुआ, जिसमें रश्मिका मंदाना और तमन्ना भाटिया ने अपनी प्रस्तुति दी। तो यहाँ पर आप लोग देख रहे हैं कि ओपनिंग सेरेमनी जो हुआ तो वह कहाँ हुआ था, तो वह हुआ था नरेंद्र मोदी स्टेडियम अहमदाबाद में। और यह कब हुआ था, तो यह थर्टी फर्स्ट मार्च 2023 को हुआ था। और इसमें बॉलीवुड अभिनेत्री रश्मिका मंदाना और तमन्ना भाटिया ने जो है अपनी प्रस्तुति दी थी। तो ये भी आप लोगों को ध्यान रखना है। तो यह कहाँ हुआ था और कब हुआ था स्टार्ट ओपनिंग सेरेमनी, तो ये हुआ था नरेंद्र मोदी स्टेडियम अहमदाबाद में और 31 मार्च 2023 को हुआ था। तो ये भी आप लोगों को ध्यान रखना है, याद करना है। आईपीएल 2023 मार्च 31 से लेकर के 29 मई तक खेला गया। तो ये भी आप लोग ध्यान रख सकते हैं, 31 मार्च से शुरू हुआ था और 29 मई तक आईपीएल 2023 खेला गया। यहाँ पर अब बात कर लेते हैं आईपीएल 2023 मार्च इकतीस से उनतीस मई तक खेला तो गया ही। कुल मैच यहाँ पर कितना हुआ, तो कुल मैच हुए यहाँ पे 74, जिसमें से 70 लीग मैच हुए थे और चार प्ले ऑफ गेम हुए थे फाइनल मैच सहित। तो इस प्रकार से देख रहे हैं तो 74 जो है वह मैचेस हुए। कुल मैदान यानी कुल वेन्यू जो थे वह बारह है, यानी टोटल बारह मैदान में स्टेडियम में यह खेले गए। और टोटल टीम कितने थे, तो टोटल टीम टीम जो थे यहाँ पर भाग लिए थे वह है दस, यानी कि टेन टीम भाग लिए थे। ये भी आप लोग ध्यान रखेंगे, यहाँ से भी क्वेश्चन पूछे जाने की संभावना है। आईपीएल 2023 का पहला मैच CSK और जीटी के बीच में अहमदाबाद में इकतीस मार्च 2023 को खेला गया, जिसमें गुजरात टाइटंस ने CSK को पाँच विकेट से हराया। तो ये आईपीएल 2023 का जो पहला मैच हुआ था वह चेन्नई सुपर किंग्स और गुजरात जायंट टाइटंस के बीच में अहमदाबाद में ही इकतीस मार्च को खेला गया था, जिसमें गुजरात टाइटंस ने CSK को पाँच विकेट से हराया था। तो ये भी आप लोग ध्यान रख सकते हैं। अब हम लोग पॉइंट्स टेबल की बात करते हैं, तो देखिए यहाँ पे किस प्रकार से है।
पॉइंट्स टेबल की बात करते हैं तो फर्स्ट स्थान पर जो था वह टीम था गुजरात टाइटंस, जो कि चौदह मैच में बीस पॉइंट्स लेकर टेबल टॉप पर था, यानी कि फोर्टीन मैच में ये ट्वेंटी पॉइंट्स लेकर के टेबल में सबसे टॉप पर थे गुजरात टाइटंस। और सबसे नीचे यानी कि दसवें नंबर पर जो थी टीम वह थी सनराइजर्स हैदराबाद, जो कि चौदह मैच में केवल आठ पॉइंट्स के साथ में थी और सबसे नीचे स्थान पर थी। तो ये भी आप लोग ध्यान सकते हैं कि पहले स्थान पर जो पॉइंट्स टेबल में गुजरात टाइटंस और सबसे लास्ट में यानी कि दसवें स्थान पर सनराइजर्स हैदराबाद। तो ये आप लोग ध्यान रखते हैं। गुजरात टाइटंस के जो है कैप्टन जो थे वह है हार्दिक पांड्या, ये तो आप लोग जानते ही हैं, यहाँ पे ध्यान रख सकते हैं कि कैप्टन जो थे वह है हार्दिक पांड्या। साथ ही साथ दसवें नंबर की जो टीम थी सनराइजर्स हैदराबाद, तो वह इस टीम के कैप्टन थे, कैप्टन जो थे एडन मार्करम, ये भी आप लोग ध्यान रख सकते हैं, हैदराबाद टीम के कैप्टन एडन मार्करम। अब यहाँ पर क्वालिफाइड टीमें, यहाँ पर टॉप चार टीमें जो थी वह प्लेऑफ्स के लिए क्वालिफाई किए थे। तो पहला टीम तो थे गुजरात टाइटंस, दूसरा टीम है CSK, तीसरा टीम है लखनऊ सुपर जायंट्स और चौथी टीम जो थी वह मुंबई इंडियंस। तो ये आप लोग चार टीमों को ध्यान रखेंगे, Gujarat Titans, Chennai Super Kings, Lucknow Super Giants और मुंबई इंडियंस। तो यहाँ पर लखनऊ सुपर जायंट्स के कैप्टन जो थे वो के एल राहुल थे। बाद में चोटिल के चलते फिर कृणाल पांड्या यहाँ पर कैप्टनसी करने लगे थे। मुंबई इंडियंस के कैप्टन जो थे वह रोहित शर्मा, ये तो आप लोग जानते ही हैं। तो ये जो है चार टीमें क्वालिफाइड टीमें थी प्लेऑफ्स के लिए। अब हम लोग आगे बात करते हैं फाइनल मैच के बारे में, यहाँ बात करते हैं। आईपीएल 2023 का फाइनल मैच 28 मई को खेला जाना था, पर बारिश के चलते रिजर्व डे 29 मई को खेला गया। तो ये पहले 28 मई को खेला जाना था, लेकिन बारिश होने के कारण में रिजर्व डे पर यह खेला गया, जो कि उसके अगले दिन यानी कि 29 मई को खेला गया। अब फाइनल मैच में हम लोग बात करते हैं, तो फाइनल मैच में क्या हुआ था? तो फाइनल मैच जो है वह उनतीस मई को खेला गया। तो कहाँ खेला गया? यह खेला गया नरेंद्र मोदी स्टेडियम अहमदाबाद में खेला गया। किसके किसके बीच में? तो यह गुजरात टाइटंस और CSK के बीच में खेला गया यह फाइनल मैच। CSK ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी करने का फैसला लिया था। तो यहाँ पर CSK जो है वह टॉस जीत करके पहले गेंदबाजी यानी कि बॉलिंग करने का फैसला लिया था। यहाँ पर गुजरात टाइटंस जो है पहले बल्लेबाजी करने का मौका मिला तो वह 214 रन चार विकेट पर टोटल 20 ओवर में बनाए थे। ये 214 रन यानी two two hundred fourteen run बनाए थे चार विकेट के नुकसान पर 20 ओवर में। बाद में बारिश के कारण डीएलएस मेथड से CSK ने एक सौ इकहत्तर रन पाँच विकेट से बनाकर पंद्रह ओवर में मैच जीत लिया और आईपीएल 2023 का चैंपियन बन गया। तो ये जो है बाद में जो है बारिश के कारण में डीएलएस मेथड हुआ यहाँ पर और CSK जो है वन सेवेंटी वन रन बना करके यह मैच को जीत लिया और आईपीएल 2023 का नया चैंपियन बन गया या विनर बन गया। तो इसीलिए आप लोग ध्यान रखेंगे इस चीज़ को।
अब हम लोग बात करते हैं final match में ही प्लेयर ऑफ द मैच कौन बने, तो प्लेयर ऑफ द मैच जो रहे वह डेवन कॉनवे रहे, जो कि CSK यानी कि चेन्नई सुपर किंग्स के खिलाड़ी हैं। तो प्लेयर ऑफ द मैच रहे डेवन कॉनवे। अब हम लोग यहाँ पर आगे और चीज़ों को देखते हैं। तो यहाँ विनर जो है CSK और RUNNER UP जो है वह gujrat titans। तो ये आप लोग ध्यान रखेंगे इस बार TATA IPL 2023 के लिए। अब इम्पोर्टेंट चीज़ें जो हैं वह आगे में है, यही बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए यहाँ पे अदर इम्पोर्टेंट स्टेट्स के बारे में देखते हैं। तो यहाँ पे ऑरेंज कैप जो कि सर्वाधिक रन बनाने के लिए मिलता है, तो ऑरेंज कैप मिला शुभमन गिल को, जो कि 17 मैच में 890 रन बनाए थे, यानी कि सबसे ज़्यादा स्कोर इन्होंने ही किए थे, सर्वाधिक रन बनाए थे, इसलिए ऑरेंज कैप जो है वह शुभमन गिल को मिला। purple cap जो कि सर्वाधिक विकेट लेने वाले को मिलता है, तो purple cap जो है वह मोहम्मद शमी को मिला। तो मोहम्मद शमी जो कि gujrat titans के खिलाड़ी हैं, जो कि 17 मैच में 28 विकेट लिए थे, 17 मैच में 28 विकेट, सर्वाधिक विकेट लेने वाले मोहम्मद शमी, जिनको purple cap मिला। सर्वाधिक स्कोर की अगर बात करते हैं किसी एक मैच में, तो वह बनाए थे शुभमन गिल ने, जो कि एक सौ उनतीस रन बनाए थे। एक सौ उनतीस run, one twenty nine run Shubman Gill ने किसी एक मैच में बनाए थे। TATA IPL 2023 में शतक जो है यानी कि सेंचुरी कितने बने थे, तो सेंचुरी बन गए थे 12, यानी कि 12 सेंचुरी बने इस TATA IPL 2023 में। तो ये भी आप लोग ध्यान रखेंगे इस चारों को। इसके अलावा हम लोग आगे और देखते हैं सर्वाधिक शतक कौन बनाया, ये भी हम लोग अगर बात करते हैं तो सर्वाधिक शतक शुभमन गिल के द्वारा बनाया गया, जो कि 3 शतक बनाए इस पूरे सीजन में। सर्वाधिक शतक की बात करते हैं तो शुभमन गिल 3 शतक। सबसे पहला शतक किसने बनाया, तो सबसे पहला शतक जो बनाया हुआ हैरी ब्रूक, जो कि सनराइजर्स हैदराबाद के खिलाड़ी हैं। तो इन्होंने ही इस TATA IPL 2023 का सबसे पहला सेंचुरी बनाए थे हैरी ब्रूक ने। सर्वाधिक अर्धशतक अगर की बात करते हैं कौन बनाया, तो सर्वाधिक अर्धशतक जो बना हुआ फाफ डु प्लेसी, जो कि आरसीबी रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर के खिलाड़ी हैं, जिन्होंने 8 अर्धशतक बनाए, सर्वाधिक अर्धशतक बनाए हैं फाफ डु प्लेसिस ने, जो कि आरसीबी के खिलाड़ी हैं, रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर के। सर्वाधिक छक्कों की अगर बात करते हैं, सर्वाधिक छक्के कौन मारा है, तो सर्वाधिक छक्के जो मारे वो फाफ डु प्लेसिस ही मारे हैं, जिन्होंने 36 इस सीजन में 6 मारे हैं। तो ये भी आप लोगों को ध्यान रखना है, सारे वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, यहाँ से हो सकता है आप लोग, आपके लिए क्वेश्चन पूछा ही जाएगा। तो सर्वाधिक 6 जो बनाए हैं वो फाफ डु प्लेसिस बनाए। हम लोग आगे और देखते हैं, ये भी बहुत सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट है। सर्वाधिक चौके की बात करते हैं, यानी कि सर्वाधिक फोर्स किसने मारे हैं, तो वह शुभमन गिल ने मारे हैं, जो कि 85 चौके मारे हैं पूरे सीजन में। शुभमन गिल 85 चौके मारे हैं, सर्वाधिक चौकों की बात करते हैं तो। FAIR PLAY award यह किसी एक टीम को मिलता है, तो FAIR PLAY award जो है वह अवार्ड मिला है दिल्ली कैपिटल को, जिसके कप्तान है डेविड वार्नर। तो दिल्ली कैपिटल्स को FAIR PLAY award मिला है, मतलब खेल भावना, खेल को समझने के लिए और खेल भावना को बनाए रखने के लिए यह टीम, टीम को दिया जाता है यह अवार्ड। तो यह अवार्ड मिला है दिल्ली कैपिटल्स, जिनके कप्तान है डेविड वार्नर।
Emerging player of the season कौन बने इस TATA IPL 2023 में? तो यह यशस्वी जायसवाल को मिला है यह emerging player of the season, जो कि राजस्थान रॉयल्स के खिलाड़ी हैं Yashasvi Jaiswal. Catch of the season की बात करते हैं तो यहाँ पे कैच ऑफ द सीजन मिला है राशिद खान को, जो कि गुजरात टाइटंस के खिलाड़ी हैं राशिद खान, इन्हीं को कैच ऑफ द सीजन मिला है। तो ये सब सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा में अगर हम लोग बात करते हैं आगे में तो यहाँ पर देखिए मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर का अवार्ड मिला है यहाँ पर शुभमन गिल को, ये भी याद रखेंगे, शुभमन गिल को मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर का खिताब मिला है। प्लेयर ऑफ द सीरीज ये इंपॉर्टेंट है, तो प्लेयर ऑफ द सीरीज मिला है ये शुभमन गिल को ही मिला है, जो कि गुजरात टाइटंस के खिलाड़ी हैं Shubman Gill player of the series. Striker of the season ये भी अवार्ड दिया गया है और यह अवार्ड मिला है ग्लेन मैक्सवेल को, जो कि रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर के खिलाड़ी हैं ग्लेन मैक्सवेल, इनको स्ट्राइकर ऑफ द सीजन मिला है। Longest six of the season, तो लॉन्गेस्ट सिक्स सबसे ज़्यादा लंबा सिक्स कौन मारा है? तो यह 115 मीटर का छक्का है सबसे लॉन्गेस्ट सिक्स इस सीजन का, और यह बनाया है फाफ डुप्लेसिस ने, यानी फाफ डुप्लेसिस ने सबसे लंबा छक्का मारा है, वो कितना मारा? वो 115 मीटर का छक्का मारा है, यानी सिक्स को मारा है longest six of the season. आगे देखते हैं game changer of the season, ये भी एक अवार्ड दिया गया, तो game changer of the season मिला है शुभमन गिल को, तो ये इनको ये अवार्ड दिया गया है। अब हम लोग बात करते हैं आईपीएल के सर्वाधिक विजेता कौन-कौन टीम है। अभी तक जितने भी आईपीएल हुआ है, यानी कि 2008 से ये आईपीएल शुरू हुआ है तो 2023 तक में, यानी कि टोटल 16 एडिशन इसका हो गया, तो इसमें सबसे ज़्यादा बार विजेता कौन बने हैं? तो यह है चेन्नई सुपर किंग्स और मुंबई इंडियंस बने हैं, जो कि पाँच-पाँच बार विजेता बने हैं। दोनों CSK और मुंबई इंडियंस दोनों पाँच-पाँच बार टाइटल को जीत ले हैं, यानी कि विनर बने हैं। ये आप लोग ध्यान रखेंगे। तो इतनी सारी जानकारी को आप लोगों को ध्यान रखना है आईपीएल यानी TATA IPL 2023 से। यहाँ से क्वेश्चन आप लोगों के लिए पूछे जाने की पूरी संभावना है। और यहाँ पे जो है game changer of the season, longest six of the season, striker of the season, player of the series, most valuable player, ये सब सारे आप लोगों को एकदम याद रखना ही रखना है, क्योंकि यहीं से क्वेश्चन पूछे जाने की संभावना है। और यहाँ पर आप लोग देख रहे हैं कि जितने ज़्यादा है वहाँ पे सबसे ज़्यादा अवार्ड जो है यहाँ पर शुभमन गिल को ही मिला है, जो कि गुजरात टाइटंस के खिलाड़ी हैं। तो शुभमन गिल को इस बार बहुत ज़्यादा अवार्ड मिल गया है, आप लोग यहाँ पे देख ही रहे हैं। फिर यहाँ पे देखिए catch of the season, emerging player of the season, fair play, सर्वाधिक सिक्स, सर्वाधिक फोर्स, सर्वाधिक हाफ सेंचुरी, ये जो है सबसे फास्ट, सबसे पहला शतक, सर्वाधिक शतक, ये सब सारी चीज़ें आप लोगों को मैंने बता ही दिया। तो यहाँ पर जितने भी चीज़ें थी वो आप लोग ध्यान रखेंगे, मैंने एक एक करके सारी चीज़ों को बता दिया है। तो ये जो है आईपीएल 2023 यानी कि TATA IPL 2023 के बारे में एक एक करके सारी चीज़ों को आप लोग देख लेंगे और ध्यान रखेंगे।